हेलो फ्रेंड्स, सभी को नमस्कार और अभी आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल shree shyam butik पे। आज अब अपन जो बात कर रहे हैं, मैं बात करूंगी फिनिशिंग स्टेप की। कपड़े की फिनिशिंग स्टेप जो होती है वो होती है कपड़े को प्रेस करना। यानी किसी भी कपड़े को अपन बहुत अच्छा सिल ले, लेकिन प्रेस में अगर थोड़ी सी गड़बड़ हुई तो वो फिनिशिंग सारी जो है वो नहीं दिखती। इसलिए हमें प्रेस के ऊपर विशेष तौर पे ध्यान देना बहुत जरूरी है। आज मैं जो बताने जा रही हूँ वह है प्लेट्स का घाघरा। घाघरा अपन देखते जैसे अम्ब्रेला कट के है, कलियों का घाघरा है, मंगजी का घाघरा है, और अभी ये जो प्लेट्स का, तो मैं प्लेट्स के घाघरे को प्रेस कर रही हूँ। तो इसको अपन कैसे तैयार करते हैं, तो फर्स्ट स्टेप में प्रेस करेंगे तो पहले ये जो बेल्ट है इसके ऊपर अपन अच्छे से प्रेस को टेम्परेचर चेक कर लेते हैं। उसके बाद थोड़ा सा स्प्रे करके और प्रेस करते हैं। ऊपर की साइड से जो प्लेट्स हैं इसको हाथों के सहारे से थोड़ा थोड़ा जमा लेंगे। देख पा रहे हैं फ्रेंड्स। अभी हम दूसरी साइड इसको इसी तरह दूसरी साइड से सभी प्लेट्स को बराबर करके जमा लेंगे। थोड़ा पानी का स्प्रे करेंगे ताकि अच्छे से प्लेट जम जाए। उसके बाद करते हैं ये जो चैन लगाई है साइड में, इसके ऊपर प्रेस करते हैं। ध्यान से देखिए कि इन प्लेट्स को किस तरह जैसे सिलाई करी उसी के अकॉर्डिंग इन प्लेट्स को नीचे तक जमाना है। प्लेट्स बराबर नाप की होनी चाहिए। जैसे कमर है उसको 8 भागों में डिवाइड करके और उसी के अकॉर्डिंग ये प्लेट्स जो है वो डालते हैं। अब इसको नीचे जो मंगजी है ये इसमें मंगजी ली है, कईयों में नीचे कैनवास की पट्टी लगाते हैं। अब नीचे इसके बाद नीचे जो है मंगजी पर प्रेस कर लेते हैं। थोड़ा सा स्प्रे करेंगे और बिल्कुल बराबर इसको रखते हुए, ये देखिए ना इसको ज्यादा खींचेंगे क्योंकि खींचने से ये जो मंगजी है ये उरेब की होती है, इसलिए खींचेंगे तो ये बीच में हमारी जो ये है पट्टियां बराबर नहीं होगी और इसमें सलवटे आने का डर होता है। इसलिए सलवटे आएंगे तो ये जो है मंगजी का शो ठीक से नहीं लगेगा। अब इसी तरह हम दूसरी साइड भी ऐसे ही पानी का स्प्रे करके और प्रेस कर लेंगे। आयरन को कपड़े के अकॉर्डिंग टेम्परेचर में रखें, अगर पहले चेक कर ले, बिल्कुल ठीक है।
आप देख पा रहे हैं कि मंगजी जो है बिल्कुल स्मूथ नजर आ रही है, कहीं कोई सलवट नहीं है और कपड़ा भी अच्छे से चमक आ रही है, शाइनिंग आती है कपड़े के ऊपर प्रेस करने से, और थोड़ा सा कड़कपन भी आता है। अपन देखते हैं कि प्रेस क्यों करते हैं लोग, कपड़े में फिनिशिंग आए और थोड़ा सा कड़कपन भी आ जाए ताकि कपड़ा जो है वो पहने तो खड़ा खड़ा सा लगे। ये नॉर्मल अगर मंगजी का है तो भी ये स्टेप रहेगी। उसके बाद ये जो जॉइंट है, जो पल्ले हमने जोड़े बीच बीच में, उनके जो जोड़ों पे प्रेस करनी है। जैसे आपको दिखाई दे रहा होगा ये जो जॉइंट है इस पर मैं प्रेस कर रही हूँ, ऊपर तक मैंने प्रेस कर लिया है। बीच में भी कोई सिलवटें हैं तो उसको प्रेस से ठीक कर लेंगे। 3 जोड़ है इसका और एक बीच में छोटा पल्ला है, ऐसे करके 4 पीसेस हमने इसमें जॉइंट किए हैं। ये जो बीच बीच में सलवटें आ रही है कपड़े के ऊपर, इसमें भी हम आयरन कर लेंगे। बराबर स्प्रे करते हुए, पानी के स्प्रे करते हुए हम बराबर एक हाथ से बराबर प्रेस करेंगे ताकि इसकी फिनिशिंग जो है वो बराबर बनी रहे। अब ये जॉइंट पे हमने सभी जॉइंट्स पे प्रेस कर ली है। अब बात करते हैं ये जो प्लेट्स मैंने डाली हैं, इन प्लेट्स को कैसे जमाएं। मेन चीजें हैं इसमें इसी को देखने की। तो ये प्लेट्स, ये जॉइंट बीच में आ रहा है और प्लेट्स को मैं बराबर जितना डिस्टेंस है इस तरह करके इनको बराबर कर रही हूँ। ये मैंने एक प्लेट जमा ली है, उसके बाद ये दूसरी, देख पा रहे होंगे फ्रेंड्स। और ये जैसे अभी इस मैंने जमा ली, जब पहनेंगे इस ड्रेस को तो बहुत ही ये सारी की सारी जो करीच है वो नीचे तक अच्छे से जमी हुई नजर आएगी। जैसे स्कर्ट की तरह, स्कर्ट नहीं पहनते थे उसी प्रकार ये प्लेट्स जो है वो बराबर हमें दिखाई देंगी और बहुत ही अच्छा लुक देगी ये पहनने के बाद। अब नेक्स्ट जितना स्पेस इसमें यहाँ पे है वो स्पेस यहाँ पे सेकंड प्लेट में हम देंगे। 4 प्लेट्स आगे होंगी और 4 ही प्लेट्स पीछे होंगी। बॉक्स प्लेट, 4 बॉक्स प्लेट, 1 2 3 और 4।
दोनों तरफ चार चार बॉक्स प्लेट्स होंगी और ये देखने में स्कर्ट बहुत ही सुंदर दिखाई देगा। और इसकी सबसे बड़ी बात है कि यहाँ तक ये जो है कमर के ऊपर बेल्ट बिल्कुल फिटिंग फिनिशिंग बहुत ही सुंदर दिखती है इसकी। ये देखिए, ध्यान रखना है ये प्लेट्स जो है बिल्कुल बराबर रहे। नेक्स्ट हम लेंगे ये करीब 4.5 इंच की प्लेट है ऊपर से, तो करीब नाप नीचे भी 4.5 इंच ही होना चाहिए। नहीं कि यहाँ से बहुत छोटा है या फिर इससे ज्यादा, मतलब करीब करीब नाप दोनों का ऊपर और नीचे से सेम होना चाहिए ताकि ये देखने में बहुत ही सुंदर लगेगी। ये देखिए फ्रेंड्स, ऊपर से लेके कमर से लेके नीचे मंगजी तक ये जो प्लेट्स है बराबर, ये नहीं कपड़ा बिल्कुल सीधा होना चाहिए, ये नहीं कि अपन सबसे पहले कपड़े को सीधा करेंगे उसके बाद ही इसके ऊपर प्रेस को घुमाएंगे। ये देखिए, ये जो जॉइंट होते हैं पल्लू के, ये जो अपने पीसेस जोड़े हैं इनके जॉइंट्स जो है उनका ध्यान रखिए कि ये बाहर की तरफ शो ना करें। इनको हम जैसे ये करीज बनाते हैं इनकी प्लेट्स की, इसके अंदर इस जॉइंट को छुपा दे ताकि देखने में ये अजीब ना लगे। और ऊपर से केवल हमारी ये बॉक्स प्लेट्स ही दिखे, जॉइंट ना दिखे। अब इसको हम इजीली उल्टा कर लेंगे और जो प्लेट्स हमने जमा ली है उसको थोड़ा सा नीचे से अधर कर लेंगे, यानी उसके ऊपर प्रेस नहीं घुमाए। कोशिश ये करें कि दोबारा उसके ऊपर प्रेस ना घूमे और जो प्लेट्स बच रही है हमारी उसको थोड़ा साइड में ही कर लें। इस तरह आप करेंगे। जो जमी हुई है करीज उनको हमने पीछे फ्री छोड़ दिए हैं।
अभी देखिए ये 2-4 प्लेट और बाकी हैं। ये हमने यहाँ से चैन से स्टार्ट किए हैं और अब चैन पर आते आते ये फिनिश कर दिया हमने। अभी आप देख रहे हो ये जो करीच है ये बनी हुई है, ये हमारा लास्ट प्लेट था जिसको कि हमने सबसे पहले, इसको हमने सबसे पहले जमाया है। ये देख पा रहे हो ये यहाँ का जमी हुई है, ये करीच यहाँ पे है और ये सारी करीच जो है सारी प्लेट्स बराबर जमी हुई है। और अब इसको अब देखेंगे तो दोनों तरफ से इतना सुंदर ये इसका लुक देगी। अभी हमारी ये जो बॉक्स प्लेट्स हैं वो पूरी तरह जम चुकी है। अब इसको हम पूरा तय करते हैं। अभी आप देख पा रहे हो कि ये जितनी भी बॉक्स प्लेट्स थी वो सारी की सारी करी जो है सेम नाप, जो नाप ऊपर यहाँ से कमर की तरफ है वो का वो नाप नीचे मंगजी की तरफ है। तो ये सारी प्लेट्स जो है बॉक्स प्लेट्स वो बिल्कुल ही सही नाप के साथ और ये पूरी तरह प्रेस हो चुकी है। और ये जो पहनेंगी ये जो घाघरा ये स्कर्ट है बहुत ही सुंदर अपना लुक देगा, आप देख पा रहे हो। Thank you friends. और स्पेशली आयरन का प्रेस करते वक्त हम ध्यान रखें कि कपड़े की जो भी कमी रह जाती है वो सारी हम फिनिशिंग में, प्रेसिंग में उसको क्लियर कर सकते हैं। और ये हमारा आज का वीडियो था। इसके बाद हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन को दबाना जरूर जरूर दबाएं ताकि जो भी हमारे नए वीडियोस हैं वो आपको अवेलेबल हो सके। Thank you.